जय माता की दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? Vat savitri vrat सुहागन महिलाएं अपनी पति की लंबी उम्र के लिए रखती हैं, अपने अखंड सौभाग्य के लिए रखती हैं, अपने वैवाहिक जीवन को सुखी और सुखमय करने की कामना के लिए करती हैं। इस साल का वट सावित्री का व्रत 19 मई दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। यह व्रत उन महिलाओं के लिए बहुत खास हो जाता है जो शादी के बाद पहली बार ये व्रत रख रही हैं। उनके मन में कई तरह के सवाल होते हैं कि व्रत को कैसे करना है, क्या-क्या पूजन सामग्री चाहिए होती है, व्रत के क्या नियम होते हैं। तो वीडियो में पूरी जानकारी आपको मिलेगी, जुड़े रहिए पूरी एंड तक। हर साल ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की जो अमावस्या तिथि होती है, उसी तिथि को वट सावित्री का व्रत रखा जाता है। इस दिन महिलाएं बरगद के पेड़ की पूजा करती हैं और पेड़ की परिक्रमा करते हुए उसके चारों ओर कलावा भी बांधती हैं। पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ अमावस्या की तिथि का जो प्रारंभ होगा वो 18 मई को शाम नौ बज के बयालीस मिनट से शुरू हो जाएगा और 19 मई को रात नौ बज के बाईस मिनट पर इसका समापन होगा। उदया तिथि आपको 19 मई को मिलेगी, तो आपका जो वट सावित्री पूजा का शुभ मुहूर्त है वो सुबह पाँच बज के तैंतालीस मिनट से और सुबह आठ बज के अट्ठावन मिनट तक रहेगा। तो 19 मई को ही वट सावित्री की पूजा और व्रत रखा जाएगा। और जैसा कि आप पहली बार शादी के बाद ये व्रत करने जा रहे हैं तो जान लेते हैं कि क्या-क्या पूजा सामग्री चाहिए होती है। देखिए, सबसे पहले तो सावित्री और सत्यवान की मूर्ति, कच्चा सूत होता है वो, अक्षत, सिंदूर, सुहाग का सामान, बांस का पंखा, लाल कलावा, धूप अगरबत्ती, दीपक, घी, बरगद का फल, मिट्टी का दीपक, मौसमी फल, फूल, इत्र, सुपारी, रोली, बताशे, सवा मीटर कपड़ा, नारियल, पान, दूर्वा घास और अपनी श्रद्धा के अनुसार जो है नगद रुपए और घर पर बने हुए पकवान और मिष्ठान आदि। ये सारी सामग्री वट सावित्री पूजन के समय आपको चाहिए होती है। और आप पहली बार Vat savitri vrat रखने जा रहे हैं तो सबसे पहले स्नान करने के बाद आपको लाल रंग की साड़ी पहने और 16 श्रृंगार अवश्य करें। अगर आप पूरा नहीं कर सकते हैं तो जो सुहाग का मुख्य श्रृंगार होता है उसको तो अवश्य ही करें। इसके बाद पूजा घर में और वट वृक्ष के नीचे पूजा स्थान की साफ सफाई करें। फिर उस स्थान को गंगा जल से छिड़काव कर कर पवित्र करें। इसके बाद बरगद के पेड़ की पूजा का प्रारंभ करें। पूजा शुरू करने से पहले ही धूप और दीप अवश्य जला लें। सिंदूर, अक्षत, फूल, फल ये सभी जो है बरगद के पेड़ को अर्पित करें। इसके बाद वट वृक्ष की जड़ को जल अर्पित करें और उसके चारों ओर 7 बार कच्चा सूत का धागा लपेटें और वट वृक्ष की परिक्रमा अवश्य करें।
फिर बरगद के पत्तों की माला बनाकर पहने और Vat savitri vrat की कथा अवश्य सुने, क्योंकि कहा जाता है कि कोई भी व्रत होता है, संकल्प होता है, वो तब तक पूरा नहीं होता है जब तक आप उसकी कथा को सुनते या पढ़ते नहीं हैं। और चने का बायना और कुछ पैसे अपनी सास को देकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। पूजा के बाद जो फल, अनाज, कपड़ा आदि हैं वो एक टोकरी में रखकर किसी ब्राह्मण को दान करें। मान्यता है कि इस व्रत का पारण जो करना होता है वो ग्यारह भीगे हुए चना खाकर ही किया जाता है। पौराणिक समय में यह व्रत सावित्री ने रखा हुआ था अपने पति सत्यवान के प्राण यमराज से वापस लाने के लिए। Vat savitri vrat का बहुत महत्व होता है, ठीक उसी तरह से जैसे करवा चौथ के व्रत का महत्व माना जाता है। तो इस तरह से आप शुभ मुहूर्त में पूजन सामग्री के साथ पूरा विधि विधान से Vat savitri vrat की पूजन को कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ दी हुई जानकारी आपको सही लगी होगी। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही में अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पे सेट करना है, जिससे कि आने वाली जो भी नई वीडियोज़ होंगी उसकी जानकारी समय से आप तक पहुंच सकेगी। Thanks for watching this video. जय माता दी, हर हर महादेव।